नमस्कार दोस्तों स्वागत है एक बार फिर से देशी उपाय में एक और इंपार्टेंट वीडियो के साथ आज हम आपको फिर एक बार इस वीडियो में बालों से जुड़े कुछ घरेलू उपाय के बारे में बताएंगे कुछ लड़किया और महिला है जो लंबे काले और घने बाल पाना चाहती है पर लाख कोशिस करने के बाद उनके बाल जल्दी जल्दी नहीं बढ़ते है लंबे और घने बाल पाना कोई आसान काम नहीं है क्या आप छोटे बालों के साथ हैं और आप लंबे बाल चाहते हैं इसके बारे में परसान मत हो इस वीडियो में हम आपको विभिन और सरल घरेलु उपाय के बारे में बताने जा रहे हैं अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें और बेल आइकन को दबा कर आल नोटिफिकेशन जरूर आन करें ताकि जब भी कोई खास वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आपको मिल सकें इसलिए आल नोटिफिकेशन जरूर सलेक्ट करें नमबर एक प्याज में एंटी बैक्टेरियल, एंटी फलंग और एंटी आक्सिडेंटस गुड होते हैं जो हमारे बालों के विकाश को बढ़ाते हैं इसमें मौजूद सल्फरतत तो बालों को ठीक और साइनिक बनाता है, साथ ही उसकी लंबाई को भी तेजी से बढ़ाता है प्याज का रस सिर के बलड सेर्कुलेशन को बढ़ाता है और बालों को मजबुत बनाता है इससे आपके बाद सुस्त रहते हैं और उनका विकास तेजी से होता है इसके लिए हबते में एक बार प्याज को काट कर उसका रस निकाल लें और उसे नारियल के तेल में डाल कर अपने बालों में लगाएं और मालिस करें इसके बाद अपने बालों को अच्छे से धो लें नमबर दो हेयर एक्सपर्ट मानती है कि बालों को साफ्ट और चमकदार बनाने के लिए शैंपू में सुगर अर्थाक चीनी मिलानी चाहिए जब आप सैंपू में चीनी मिलाकर बालों पर लगाती हैं तो सर की सफाई ठीक से होती है, डेली संपू में सुगर मिलाने से बालों के पास की मृत्त तुचा आसानी से हर जाती है, इस तरह संपू करने से बालों में डैंडर की समस्या नहीं होती है, ना आने से पहले एक चम्मच चीनी में संपू को मिला कर लगाना चाहिए, नमबर तीन, सबसे जड़ा घरेलो उपावे में सहथ का इस्तमाल होता है सहथ एक प्राक्रिटिक माइसाईजर है जो बालों को जड़क से मजबूत करने में मदद करती है हिल्दी हेयर और चमकदार बालों के लिए सैंपू में सहथ मिलाकर लगाएं नियमित तोर पर ऐसा करने से बालों की चमक और रोसनी होने लगेगी दो चमब सैंपू में दो चमब सहथ मिलाकर बालों में लगाने से जड़ा फायदा होता है नमबर चार आउला एक एंटी वैक्टेरियल, एंटी इंफ्लमेशन और एंटी आक्सिडेंटस फल के रूप में जाना जाता है इस फल के कई लाब हैं खास कर जब यह खोपड़ी के संक्रमण और बालों को जड़ने से निपटने के लिए आता है सुखे आउले के टुकड़े को नारियल के तेल में भून कर बालों पर लगाएं इससे घर पर बालों की अच्छी से देखबाल हो जाएगी रात भर अपने बालों को कंगी रखें और अगली सुबह गुनगुने पानी से धो लें बालों को प्राकृतिक रूप से सुखने दें सर्बोत्तम परणाम के लिए सबताह में तीन बार और एक महीने तक ऐसा करें यदि तेल के साथ फल लगाना बहुत बोजिल है तो इसके कच्चे रूप में फल का सेवन अच्छा होगा नमबर पांच संडे हो या मंडे रोज खाए अंडे वाली बात आपने सुनी होगी लेकिन जान लीजे कि बालों के लिए अंडा बहुत उपयोगी है अंडे में प्रोटीन, आयरन, सलफर, वसा जैसे जरूरी पोसक तक तो होते हैं जो बालों को जड़ने से बचाते हैं अंडे के सफेद वाले हिस्से में थोड़ा सा जैतून का तेल मिलाएं और यह मिश्रन तयार कर हलके हाथों से हपते में एक बार मालिस करें इसके बाद किसी माईसाइंजल संपू से बाल को दो लें बालों का जड़ना रुख जाएगा और उसकी ग्रोथ भी अच्छी होगी